तो चलिए, हाँ, बातें कर रहे थे कि इंडिया में adultery used to be crime, rule book में, लॉ में अभी भी है, बट सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था कि जिस फॉर्म में क्राइम है ये क्राइम नहीं रहेगा अब। तो क्राइम क्या था कि यहाँ पे, यहाँ पर एक फीमेल है, हाँ हम आपको जैसा बता रहे थे कि ये इसका कुछ वर्डिंग्स ही ऐसे थे जैसे कि यहाँ पे जो फीमेल दिख रही है, ये फीमेल जो है इसको माना जाता था this is property of male, और इसके ऊपर कोई हाथ डाला तो केस होगा। कैसे केस होगा? अगर इस मेल का इस फीमेल के साथ अफेयर है, ये, ये दोनों मैरिड कपल है और ये भी दोनों मैरिड कपल है, तो ये मेल इसके ऊपर में केस कर सकता था। लेकिन आप देखिए ए मेल क्या है, this male is aggrieved party, ऐसे बोल रहे हैं एग्रीव्ड। ये इसको एग्रीव्ड का मतलब हो गया कि पीड़ित पक्ष, ये पीड़ित पक्ष है। लेकिन यहाँ पे ये जो, ओह मेरा ड्राइंग गलत जा रहा है, यहाँ पे फीमेल था ना, यहाँ पे बना रहे हैं, this was male, अभी ठीक हो गया। तो ये जो है ये मेल जो है, मेल का ये पूरा ड्राइंग थोड़ा गलत हुआ, यहाँ पे दिखा रहे हैं, अब, अब फिर से बता रहे हैं। बता ये रहे थे कि इस पेयर में इस मेल का अफेयर इस फीमेल से है, मतलब मैरिड है, नहीं भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम दोनों के समझा देंगे। इस मेल का अफेयर इस फीमेल के साथ में है तो ये एग्रीव्ड पार्टी हो जाएगा, पीड़ित पक्ष। ये जो होगा इस मेल पर केस कर पाएगा, मेल पर। लेकिन ये फीमेल जिसका हस्बैंड अफेयर रखा है एक लेडी के साथ में, ये फीमेल इस फीमेल पर केस नहीं कर सकती क्योंकि ये पीड़ित पक्ष नहीं है। तो इसमें होता हमेशा था कि मेल ही केस करेगा, जो पीड़ित पक्ष मेल है, फीमेल हो ही नहीं सकती क्योंकि फीमेल तो खुद प्रॉपर्टी है, एक थिंकिंग के हिसाब से बात कर रहे हैं कि फीमेल तो खुद प्रॉपर्टी है, तो वो प्रॉपर्टी कैसे कोई केस कर सकता है, जिसकी प्रॉपर्टी है वो केस करेगा। हम लैंग्वेज ऐसा जानबूझ करके बोल रहे हैं ताकि आप माइंडसेट को समझ सकें। तो एक तो ये प्रॉब्लम रहा। दूसरा बात ये है कि अगर ये अनमैरिड मेल है, अनमैरिड मेल है और इसका इस फीमेल से अफेयर है, तो ये मेल इसके ऊपर में केस कर पाएगा, केस कर पाएगा। आगे बढ़ता है, ये जो है ये अनमैरिड फीमेल है, अनमैरिड फीमेल, और इस मेल का इस फीमेल के साथ में अफेयर है। अब आप लोग बताइए, अगर मेरा बात समझ रहे हैं तो, कि इसमें कौन किस पर केस करेगा।
नेहा।
सर फीमेल नहीं कर पाएगी दूसरी फीमेल पे केस, मतलब केस होगा ही नहीं।
अनिमेश। अच्छा ठीक, अनिमेश।
वही चीज सर।
हाँ ठीक है, सही है, दोनों सही बोल रहे हैं, इसमें केस नहीं होगा। तो ये जो था एक अजीब सा एक लॉ हमारे लॉ बुक में था। देखिए खैर उसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, बनाने वाले उसी जमाने में पैदा हुए थे, तो हम सबके माइंडसेट, हम we are product of our society. तो खैर जो भी हो, बस इस टाइम में भी ये थे। सुप्रीम कोर्ट बोले नो, ये सब कुछ नहीं होगा, जेल और कोई नहीं जाएगा, ये जो होगा जिसको भी केस करना होगा करेगा, जिसके ऊपर भी केस करना होगा करेगा, but it will lead to divorce not jail. ये डिवोर्स का एक ग्राउंड बनेगा और इसमें जेल वोल नहीं होगा। ये, ये लोगों का पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करना जैसा हो जाएगा कि हम लोगों के पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर क्यों करेंगे। तो ये था मुद्दा। अब एक मुद्दा है बीच में ना, एक कोई वेब सीरीज आया था, तो वेब सीरीज में आ, हम देखे नहीं है, बट हम प्रोटेस्ट से बात कर रहे हैं इसलिए ज़्यादा नहीं बोलेंगे। हम इतना बोल रहे हैं कि उसमें कुछ ऐसा दिखाया था कि जो डिफेंस पर्सनल है उनके घरों में कुछ एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया था, कुछ डिफेंस पर्सनल के। तो उसमें जो डिफेंस पर्सनल थे उस वेब सीरीज को रोकने का मांग किए थे कि इसको रोका जाए। तो अगर यहाँ पे हम सरकार का स्टैंड देखेंगे तो वो भी जैसे वही बात बोल रही है कि जो उस वेब सीरीज में था कि ये जो लोग हैं डिफेंस के लोग, इनके सर्कमस्टांसेस जो है बड़े डिफरेंट है नॉर्मल लोगों के मुकाबले। तो ये सर्कमस्टांसेस अगर डिफरेंट है तो अगर यहाँ पर adultery का लॉ नहीं रहा तो आ, ये जो होगा हमारे defence personnel highly stressful condition में काम करेंगे। तो सरकार का कहना है कि आप जो 2018 का जजमेंट है उसको मॉडिफाई कीजिए ताकि डिफेंस में हमारे डिफेंस के जो रूल्स होते हैं, डिफेंस रिलेटेड जो हमारे डिफेंस पर्सनल पे जो लॉ लागू होते हैं उसमें adultery is a crime. तो adultery is a crime, और अगर वो क्राइम यहाँ पे हुआ है तो वो पर्सन जो है वो एक बहाना ले सकता है कि सुप्रीम कोर्ट तो इसको decriminalised कर दी है, तो वो हम लोग उसको नहीं रोक सकेंगे। और डिफेंस पर्सनल जो लैंग्वेज हमसे दे रहे हैं वही दे रहे हैं। डिफेंस पर्सनल कई बार अपनी फैमिली को छोड़ करके दूर काम करते हैं और ऐसे हालत में वो हमेशा स्ट्रेस में रहेंगे कि कहीं मेरे पीछे कुछ हो ना रहा हो। तो ये सरकार का प्ली है और इस पे सुनवाई होगा तो होगा। तो आपको पता होगा कि फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं, जो राइट टू प्राइवेसी है, राइट टू लाइफ यहाँ पे आता है, जो adultery का हम केस बता रहे हैं, तो फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं they are applicable to defence personnel in modified form. उसको मॉडिफाई मतलब वो क्लेम नहीं कर सकते हमारा फंडामेंटल राइट है, तो उसको सरकार रोक सकती है। तो आप लोग बता सकते हैं किस आर्टिकल में ऐसा है कि जो डिफेंस पर्सनल को जो फंडामेंटल राइट दिए गए हैं उसको मॉडिफाई किया जा सकता है, ये किस आर्टिकल में है, कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में है? आज तो ज़्यादातर नए लोग ही क्लास कर रहे हैं, आकांक्षा, मीरा और आरती, तीन लोगों को अगर याद होगा तो होगा, बाकी लोगों तो पढ़ा ही नहीं है। Okay, this is article 33। Article जो फंडामेंटल राइट्स है वो सभी को मिलते हैं, लेकिन आर्टिकल 33 में लिखा हुआ है कि डिफेंस पर्सनल के केस में इसको मॉडिफाई किया जा सकता है। मॉडिफाई किया जा सकता है, जैसे किसी को भी राइट टू फ्री स्पीच है, लेकिन जो लोग जासूसी का काम कर रहे हैं भारत के लिए, अगर वो फ्री स्पीच देना शुरू कर दिए, कुछ भी बोलना शुरू कर दिए, तो जो भी जासूसी के डेटा है वो पब्लिक डोमेन में चले आएंगे, तो इन लोगों को फ्री स्पीच नहीं है। तो वो बात भी सरकार उठाई है कि हम चूंकि फंडामेंटल राइट को मॉडिफाई कर सकते हैं, इसलिए 18 का जजमेंट को डिफेंस पर्सनल के लिए वैसे ही रहने दीजिए। तो हम लोग अगला आर्टिकल की तरफ में चलते हैं। अगला आर्टिकल जो है वो अब कंट्री जो है हमारा बहुत प्रोग्रेसिव से कई जगह में वो रिग्रेसिव वे में जा रहा है, और कन्वर्सन लॉ आप लोगों को पता ही है जो इंटर रिलीजियस मैरिज को डिस्करेज कर रहे हैं। तो बात यह है कि मैरिज अगर कोई पर्सनल लॉ के परसुएंस में करता है तो सेम रिलीजन में ही मैरिज हो सकता है। यानी कि आ, अगर कोई हिंदू लड़की मान लेते हैं मुस्लिम बन करके शादी करना नहीं, किसी मुस्लिम से शादी करना चाह रही है, या कोई मुस्लिम लड़का, सॉरी हिंदू लड़का मुस्लिम लड़की से शादी करना चाह रहा है, दोनों ही केसेज दिखा रहे हैं, तो वो इन दोनों केसेज में आ, जो मुस्लिम काजी होगा वो शादी तभी कराएगा जब लड़का या लड़की, whatever may be the case, ये जो होगा ये कन्वर्ट कर ले, मतलब इस्लाम अपना ले, तो ऐसा शादी नहीं कराएगा। उसी तरह से अगर अगर ये लोग हिंदू बन के शादी करना चाहते हैं, नहीं, अगर ये लोग हिंदू रीति रिवाज से शादी करना चाहते हैं तो फिर लड़का या लड़की को हिंदू कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो कन्वर्ट कौन कराता है? आर्य समाज वाले लोग कराते हैं कन्वर्ट अपना शुद्धिकरण से। तो कन्वर्ट कराएंगे, कन्वर्ट करा के हिंदू बना करके शादी करा देंगे। तो दोनों ही केसेज में कन्वर्शन जो होगा वो जरूरी होगा। अगर लड़के और लड़की दोनों चाहते हैं कि हम अपना अपना रिलीजन फॉलो करेंगे, हम शादीशुदा होंगे जरूर, but we will follow our own religion, हम कन्वर्ट नहीं होंगे। बहुत अच्छा होता, काश ऐसा होता। तो वैसा इंडिया में प्रोविजन है, that is special marriage act. तो Special Marriage Act जो है, इसमें अगर कोई शादी करता है तो उसको अपना रिलीजन नहीं चेंज करना पड़ता है, कोर्ट में जाकर के शादी कर लेता। लेकिन हमारे देश में कन्वर्सन्स होते हैं और हो के ही शादियां होती हैं, उससे शादियां Special Marriage Act से कम होती हैं और जो इंटर रिलीजियस मैरिजेज हैं वो अक्सर कन्वर्सन के बाद होते हैं। इस ये होने के बाद भी कि लड़के और लड़की अपना रिलीजन को मेंटेन करना चाह रहे हो, लेकिन लाचार हो जाता है बदलने के लिए, क्योंकि हिंदू लॉ मतलब हिंदू रीति रिवाज शादी करना या इस्लामिक रीति रिवाज से शादी करना, ये दोनों में ही कन्वर्शन जो होगा जरूरी होगा। तो फिर बात ये उठता है कि फिर अगर वो खुद भी चाहते हैं कि अपना रिलीजन न बदलें, तो फिर क्यों ना वे Special Marriage Act से क्यों नहीं शादी करते? मुद्दा उठेगा कि आखिरकार उनका Special Marriage Act से शादी कर लेना चाहिए। एक बहुत बड़ा इसमें प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि आप समझिएगा बात को कि सोचिए जमशेदपुर में ही मान लेते हैं कि कोई लड़का और लड़की है, आ, वो चाहता है कि वो Special Marriage Act में शादी कर ले और दोनों अपना रिलीजन मेंटेन करके रखते हैं, मेंटेन करके रखना चाह रहे हैं। होगा क्या, जमशेदपुर से बाहर निकलते हैं तो समझ में नहीं आएगा, गोरखपुर चलते हैं, तो वहां पर क्या करते हैं वो लोग जाते हैं कोर्ट में, कोर्ट में फॉर्म भरते हैं, Special Marriage Act में हम लोग का शादी करा दीजिए, और उसके बाद उनका photo, date of birth, address वगैरह सब जो होता है वो वहां पर वो छाप दिया जाता है, मतलब वहां पे नोटिस बोर्ड में लगा दिया जाता है। तो नोटिस बोर्ड में एक महीना तक वो रहेगा। अगर हमारे देश में अगर ये जो फ्रिंज एलिमेंट्स है, अब तो फ्रिंज रहे नहीं, अब तो मेन स्ट्रीम हो गए, जो लोग दूसरे का लाइफ में दखल अंदाजी देना पसंद करते हैं, अपना काम धाम छोड़ करके दूसरों के लाइफ में ताकझाक करना चाहते हैं, वो डेली जाएंगे कोर्ट, जा करके एक बार, अगर वीकली भी गए तो क्या हुआ, एक ही दिन तो परेशानी है, एक दिन जाएंगे देख लेंगे कौन कौन है जो हिंदू लड़की है और मुस्लिम लड़का है, एक ग्रुप ये देखने जा रहा है और एक ग्रुप दूसरा कुछ देखने जा रहा है कि कौन कौन है जो मुस्लिम लड़की और हिंदू लड़का है, दोनों ग्रुप रखेंगे नजर, और नजर रखने के बाद जब उनको दिख जाएगा तो वो बड़ा बड़ा भीड़ लेकर के पचास सौ लोगों का जाएंगे सो कॉल्ड समझाने के लिए, सो कॉल्ड। तो सो कॉल्ड समझाने के लिए प्रेशर होगा और प्रेशर होने के बाद शादी नहीं होने दिया जाएगा।
तो हम बात ये बोल रहे थे, Special Marriage Act is a failure regarding inter religious marriages. Fail है क्यों? क्योंकि रिपीट कर रहे हैं, गांधी जी का ही थॉट था कि हिंदू मुस्लिम या इंटर रिलीजियस मैरिजेज हो जरूर, लेकिन दोनों अपना रिलीजन न छोड़े, अपने अपने रिलीजन में ही अपना चलते रहे। तो ये फेलियर है, इसलिए फेलियर है, लोगों को अगर ऐसा मन भी हो कि अपना धर्म के साथ में हम शादी करें तो भी वो नहीं कर सकते, क्योंकि एक महीना का नोटिस। तो फिर इनके पास रास्ता क्या बनता है? गुपचुप शादी करने का। अब होता है गुपचुप, किसी को पता ना चले। तो गुपचुप अगर शादी करना है तो फिर या तो आर्य समाज के पास चल जाइए, मुस्लिम जो होगा कन्वर्ट कर जाएगा या कर जाएगी, और या फिर आप जो लोग इस्लामिक रीति से शादी कराते हैं उनके पास चल जाइए, वो इस्लाम में कन्वर्ट करा देंगे। तो ये दोनों जो होगा कन्वर्शन करा देंगे, गुपचुप गुपचुप तरीका से शादी हो जाएगा। तो धर्म बदला क्यों जाता है? क्योंकि शादी से पहले किसी को पता ना चले। बिना धर्म बदले शादी किया जा सकता है क्या? हाँ किया जा सकता है, लेकिन बड़ा रिस्क है, क्योंकि एक महीना तक जैसे क्रिमिनल लोगों का फोटो रहता है वो ऐसे लगा करके रखा जाता है। अब सवाल उठता है कि फिर फोटो लगाया ही क्यों जाता है? फोटो लगाने के पीछे रीजन ये है कि किसी को अगर कोई ऑब्जेक्शन हो तो ऑब्जेक्शन कर सके। तो ऑब्जेक्शन तो आएंगे ही आएंगे। खास करके जो लॉजिक दिया जाता है वो दिया जाता है कि कहीं लड़का और लड़की का कोई दूसरा मैरिज पहले से हो तो वो सामने आ सकता है कि और शादी रोकी जा सकती है। तो ये, ये ग्राउंड है। लेकिन अगर लड़का या लड़की का दूसरा शादी है, अच्छा आप बताइए, अगर कोई लड़का या लड़की दूसरा शादी करता है तो इस तरह के केसेज को क्या बोलते हैं? इसका लीगल वर्ड क्या है? दूसरा शादी कर लेना, एक अपने स्पाउस के जिंदा रहते हुए दूसरा शादी कर लेना, इसके लिए क्या वर्ड होता है? इंग्लिश वर्ड एक लीगल वर्ड होता है। No idea. इसके लिए जो होता है दिस इज कॉल्ड, हमको पढ़ाए थे पिछले क्लास में, this is called bigamy. Bigamy, bigamy, not polygamy, bigamy. तो बाइगेमी के ऑलरेडी लॉ हैं, तो अगर कोई लड़का या लड़की Special Marriage Act में अपना पहचान छुपा करके, अपना पुराना शादी छुपा करके अगर शादी करता है तो शादी तो ऐसे भी वॉइड हो जाएगी और इसमें सजा भी होगा। तो ये आ, उस क्राइम को प्रिवेंट करने के लिए ये जो रास्ता है, ये रास्ता बहुत सुटेबल नहीं लग रहा है। और वैसे एक महीना तक अगर शादीशुदा जो है और शादी कर रहा है उसके घर वाले नहीं देखे तो खैर, तो ये जो है आ, ये प्रॉब्लम्स थे। Allahabad high court में ये प्रॉब्लम रखा गया रखा गया तो Allahabad high court एक जजमेंट दिया है, that is very good judgement. तो ये इस जजमेंट में बोला गया है कि ये जो नोटिस है दैट शैल बी ऑप्शनल, लड़का और लड़की, लड़का या लड़की जा करके कोर्ट में अगर बोलते हैं कि हम लोगों का एक महीना का नोटिस डाल दीजिए तो ही डाला जाए, लिखित में देते हैं तो। ये Allahabad high court का फैसला है कि अगर वो देते बोलते हैं कि हम लोग का डाल दिए नोटिस तभी डाला जाए, और नहीं तो इमीडिएट सर्टिफिकेट दिया जाए मैरिज का। ठीक, तो लड़का और लड़की क्यों बोलेंगे, डाउट है एक दूसरे के ऊपर में कि पता चल जाए सबको, तो ठीक है, लेकिन नहीं तो इमीडिएट दीजिए और बात खत्म कीजिए। तो ये जो है एक बड़ा जजमेंट आया हुआ है, तो बाकी आप लोग पढ़िएगा इसको। और यूपी में ये लागू होगा। और अभी आपको पता है कि इस जजमेंट का कॉन्फ्लिक्ट एक दूसरा जजमेंट से है, दूसरा कानून से है, दैट इज दो महीने का प्रायर नोटिस अगर इंटर रिलीजियस मैरिज है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये जो आर्टिकल पर्टिकुलर इस आर्टिकल का बात करें तो ये आर्टिकल में कुछ इथिकल क्वेश्चंस है। तो आप लोग को इथिक्स का पेपर हम जब देख रहे हैं तो हमको ये फीलिंग आ रहा है कि इथिक्स को केवल और केवल पेपर से भी कवर किया जा सकता है। तो इथिकल क्वेश्चंस हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे क्या इथिकल क्वेश्चन है। vaccine trial, आप लोगों को कुछ टर्म सिखा रहे हैं, साइकोलॉजी वाले तो याद रखेंगे ही रखेंगे, तो साइकोलॉजी और एथिक्स में काफ़ी कुछ मिलता जुलता भी एरिया भी है ही। तो आ, एक बार क्वेश्चन पूछ के देखते हैं। साइकोलॉजी पता नहीं आरती सुन भी रही कि नहीं, अच्छा सुन रही तो बोलेगी कि साइकोलॉजी में ethical इशू होते हैं ट्रायल में, तो ट्रायल में ethical इशू क्या होते हैं, एक कोई वर्ड होता है। अच्छा, तो हम आगे बढ़ते हैं। एंड दिस इज कॉल्ड, इस वर्ड याद रखिएगा आप लोग, इसको बोलते हैं voluntary voluntary informed consent, voluntary informed consent, ये टर्म याद रखिएगा। मतलब कि अगर कोई कंपनी एक ट्रायल करना चाहती है मेडिसिन का, सोचिए कोवैक्सीन, तो कोवैक्सीन का अगर ट्रायल करना चाहती है तो जिन लोगों के ऊपर में ट्रायल होगा उनका अपना इच्छा से पूरी तरह से संसूचित उनका सहमति होना चाहिए, इन्फॉर्म्ड कंसेंट, यानी कि उनका अपना मर्जी होना चाहिए ट्रायल में पार्टिसिपेशन का, वॉलंटियर्स होने चाहिए, उनको अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि ये ट्रायल किस चीज का है, क्या इससे रिस्क है, क्या डेथ का रिस्क है या कोई भी रिस्क है, और अगर रिस्क है तो रिस्क को कवर कौन करेगा, डेथ हो जाए तो उनके फैमिली का क्या होगा, अगर वो बीमार हो जाए तो उनके इलाज कौन कराएगा। ये सारे के सारे जो है इन्फॉर्म्ड कंसेंट जो है ये होने चाहिए। This is ethical issue. ये ethical इशू के बारे में बता दें कि मेडिकल फील्ड में जब कभी भी आप ऑपरेशन कराने जाते हैं आपके फैमिली मेंबर का, तो आपसे वो एक कंसेंट फॉर्म साइन कराते हैं। हमारा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इंडिया में, स्टाफ्स कम है, तो this is never never informed consent. आपको एक पेपर बढ़ा दिया जाता है, वहां पे एक पेंसिल से मार दिया जाता है टिक, या यहाँ पे साइन कर दीजिए, कोई केयर नहीं करता कि उसमें क्या लिखा हुआ है। तो ये जो कंसेंट फॉर्म है, तो एक बार हमें देखे हुए हैं, एक कंसेंट फॉर्म जो हमको मिलना, जो दूसरे को मिलना चाहिए था, वो हमको मिल गया था कंसेंट फॉर्म में। उस कंसेंट फॉर्म में जो कुछ भी लिखा हुआ था वो मेरा, मतलब मेरे से जो कंसेंट लिया जा रहा था वो कंसेंट हमको देना नहीं था, जो एक्चुअली मेरे लिए था भी नहीं वो। तो फिर वो उसको हम बोले कि ये तो मेरा काम का है नहीं, ये ये बात क्यों इसमें लिखे हुए हैं। तो फिर अरे अरे आपका नहीं है ये। तो अगर किसी को अगर इस तरह से थमा दिया जाए पेपर, और ये पेपर थमा दिया जाए और वो आ, देखिए इसी केस में कि कंसेंट तो उस बात का भी देते थे जो मेरे काम का नहीं था, साइन करते थे तो, तो इन्फॉर्म्ड कंसेंट नहीं होते हैं। खैर एनीवे, लेकिन vaccine trial में होने चाहिए थे और उसी मुद्दा को ये राइटर उठाया है कि कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं, दिखाते हैं। आ, हमारा जो इथिकल जो आ, मतलब ethical issues जो होते हैं वो कौन डिसाइड करता है? आईसीएमआर। आईसीएमआर क्या है? ये रिसर्च एथिक्स गाइडलाइन को पब्लिश करती है, यही बनाती है। देखिए, अच्छा ये बताइए, ये अग हमको एक बात बताइए आप लोग कि रिसर्च गाइडलाइन को जो बनाता है और जो रिसर्च गाइडलाइन को फॉलो करता है, अगर आपको इसमें कोई एग्जीक्यूटिव और कोई लेजिस्लेचर दिख रहा है तो आप लोग बताइए कि किसका काम एक्चुअली लेजिस्लेटिव टाइप का है और किसका काम एग्जीक्यूटिव टाइप का है। कंपनी रिसर्च जब करती है तो इथिकल पैरामीटर्स को फॉलो करती है और इथिकल पैरामीटर्स को डिसाइड कौन करता है? आईसीएमआर करती है। तो आप लोगों को लग रहा है कि इसमें कोई लेजिस्लेटिव वर्क कर रहा है और कोई एग्जीक्यूटिव वर्क कर रहा है।
आतुफा बोलिए,
आईसीएमआर वर्क कर रहा है।
फिर से बोलिए।
आईसीएमआर लेजिस्लेटिव वर्क कर रहा है क्योंकि वो बनाता है अ, कानून।
हम्म। अनिमेश आगे।
हम तो सर एग्जीक्यूटिव बोल रहे थे।
अच्छा, नेहा,
सर ये आईसीएमआर को लेजिस्लेटिव वर्क बोलेंगे, गाइडलाइंस बना रहे हैं।
और कोई एग्जीक्यूटिव भी कर रहा है काम इसमें?
एग्जीक्यूटिव का नहीं पता, वो आईसीएमआर लेजिस्लेटिव वर्क।
अच्छा, आईसीएमआर जो आपको दिख रहा है, ये गाइडलाइंस बना रहा है, दैट इज लेजिस्लेटिव वर्क लग रहा है, और कंपनियाँ जो हैं वो इसको एग्जीक्यूट कर रही है, एथिक्स का पालन करवा रही है, they are in executive work. लेकिन यहाँ पे क्या है ना कि इसमें आईसीएमआर पार्टनर बन गई है कोवैक्सीन ट्रायल में, समझिएगा कोवैक्सीन ट्रायल में तो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव वर्क एक ही तरह का हो गया है, या जैसे पार्टनर बनी अपना ही गाइडलाइन को खुद ही फॉलो करना है, तो नहीं फॉलो अगर होंगे तो फिर वो उसमें लीपापोती करने का चांस है, क्योंकि अपना ही बना हुआ गाइडलाइन को खुद ही नहीं फॉलो कर पा रहे हैं। तो एक तो पहला मुद्दा यही पे खड़ा हो जाता है कि दोनों काम एक ही ऑर्गेनाइजेशन कैसे कर रहे हैं। देखते हैं आगे, तो प्रॉब्लम कहाँ पे ethical इशू कि जो लोग ये कहाँ पे हुआ है, मध्य प्रदेश में इंदौर में ये ट्रायल्स हुए हैं, तो इसमें कोई भी ऐसा लग रहा है कि कोई भी एफर्ट नहीं लिया गया to explain and inform pros and cons of taking part in the trial. ठीक, तो ये बड़ा प्रॉब्लम है, ये ethical इशू है यहाँ पर कि आप बताएँ नहीं कि आ, क्या क्या ट्रायल में पार्टिसिपेट करने के फायदे और नुकसान क्या हो सकते हैं। दूसरा बात, ये सबको बताया गया कि आप वैक्सीन ले रहे हैं, सबको बताया गया वैक्सीन ले रहे हैं, ठीक है, सबको बताया जाए वैक्सीन ले रहा है, लेकिन वैक्सीन ले रहे हैं अब ट्रायल के पार्ट है, ऐसे नहीं बताया जाता कि वैक्सीन ले रहे हैं। ये बताना दिस इज अनइथिकल। आपको केवल ये बताना है कि you are part of trial, आपको वैक्सीन भी मिल सकता है, आपको प्लेसेबो भी मिल सकता है, you are part of trial. तो ये जो है ये आ, इनको बताया नहीं गया, इनको सबको बोल दिया कि वो वैक्सीन लग रहा है, तो ये जो झूठा बात है ये इथिकल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, उनको फ्री मेडिकल केयर मिलना चाहिए था, ये बात उनको नहीं बताया गया। तो ये ये बहुत सारे प्रॉब्लम्स यहाँ पे दिख रहे हैं। मतलब कुछ लोग ऐसे हुए जो वैक्सीन लेने के बाद बीमार हुए और बीमार होने के बाद वो प्राइवेट हॉस्पिटल चले गए अपना इलाज कराने के लिए। That is wrong, this is not ethical. हम इस आर्टिकल को केवल इसलिए रखे हैं ताकि हम कुछ ethical इशू के बारे में बात कर सकें। तो आ, सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर था जिसमें बोला गया है कि इन्फॉर्म्ड जो कंसेंट होता है, इसमें आप वॉलंटरी लगा लीजिएगा, इसका ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग होना चाहिए।
ठीक, जब वो कंसेंट दे रहा हो, इन्फॉर्म्ड कंसेंट, इन्फॉर्म्ड कंसेंट। फिर क्या बता रहे हैं कि एक्चुअली 700 से ज़्यादा लोग थे, इलिटरेट थे, तो उनके लिए कंसेंट का कोई वैल्यू नहीं है। तो एक विटनेस होना चाहिए था जो, जो इस फॉर्म पे साइन करता, लोगों को समझा कर। इसके अलावा बात उठाया है ल्यूरिंग पर। आप अगर लोगों को लालच दे करके और अगर ट्रायल में वॉलंटियर बना रहे हैं, दिस इज अनएथिकल। तो यहाँ पर क्या है कि कंपनी जो है वो फ्लैट कम, इसमें इथिकल ये है कि लोगों को बोल दिया जाता है अगर वॉलंटियर्स होते हैं तो आपका आने जाने का जो खर्च होगा वो दिया जाएगा, आपका काम करने का जो नुकसान हो वो दिया जाएगा। बट ये फ्लैट जो है सेवन फिफ्टी रुपीज सबको बोला गया कि सबको सात सौ पचास रुपया मिलेगा। इसको भी अनएथिकल बताया जा रहा है क्योंकि ये एक तरह का एल्यूरमेंट हो सकता है लोगों के लिए कि आकर के वो सात सौ पचास रुपया कमा करके जाए। तो ये भी मुद्दे हुए। तो इसीलिए राइटर बात उठाया है कि इसका एक इंक्वायरी होना चाहिए कि इस तरह से ट्रायल क्यों हो रहा है। एक इथिक्स में काम आएगा और साइकोलॉजी वाले लोग के लिए स्पेशल मतलब अलग से भी काम आ रहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आपको ये बात हम बता चुके पहले कि ये जो रिपब्लिक टीवी का जो मालिक है, दिस इज अर्नब गोस्वामी, इसका एक चैट लीक हुआ है। ये जो चैट लीक हुआ है ये ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल के साथ है, व्हाट्सएप लीक हुआ है। ये लीक कौन किया है, कहाँ से लीक हुआ है? ये लीक हुआ है मुंबई पुलिस का चार्जशीट में। मुंबई पुलिस का चार्जशीट में 500 पेजेज का ये चैट है जो रिकवरी हुआ है पार्थो दास गुप्ता का फोन से, बार्क का सीईओ, और उस रिकवरी में बड़े ही इंक्रिमिनेटिंग मुद्दे आ रहे हैं जो अगर ये मुद्दे किसी यूरोपियन कंट्री में या ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री में अगर आते तो सरकार हिलने लगी होती। तो बड़े इंक्रिमिनेटिंग है, आगे भी आएगा। आज बता दे रहे हैं केवल थोड़ा सा कि ये जो है इसमें बोला जा रहा है कि पार्थो सेन गुप्ता बोलता है कि एएस को बोल करके, एएस, एएस शायद आप समझ गए होंगे, तो एएस को प्रोबेबली लिखा नहीं हुआ एस कौन है, बट लोग एक तरह से समझ रहे हैं कि कौन होगा एएस। तो ये जो है एएस से बोल करके ट्राई को बोलो ना कि हमारे आ, पीछे ज्यादा नहीं पड़ेगी। तो अर्नब गोस्वामी बोलता है अरे तुम, वो 19 का बात है कि अरे तुम आ, ये बीजेपी को जीत जाने दो तो देखना ट्राई के पास कोई ताकत ही नहीं रहेगा। तो इस तरह से आ, इस तरह के मुद्दे हैं, कुछ और भी मुद्दे हैं जो अगले बार में आएंगे, हम थोड़ा थोड़ा बोल दे रहे हैं। जो बालाकोट स्ट्राइक था, उस स्ट्राइक से ठीक पहले ये पार्थो सेन गुप्ता को तीन दिन पहले बोल रहा होता है कि कुछ बड़ा होने वाला है। तो पार्थो सेन दास गुप्ता बोलता है कि क्या दाऊद? तो बोलता है नहीं नहीं उससे भी बड़ा। तो ये इंडिकेशन जो है, इंडिकेशन दे रहा है कि पाकिस्तान के साथ कुछ होने वाला है। This is very bad. ये इससे पता चलता है कि जो लोग हमारे संविधान का शपथ लिए हैं, गोपनीयता का शपथ, वो लोग अपना शपथ का पालन नहीं कर रहे। मीडिया हाउसेज को पहले से ही बहुत ही सिक्रेटिव सूचनाएं दे दी जा रही हैं। अगर इसका अगर इंडि मतलब हम बोल रहे क्यों सरकारें इसमें गिर जानी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा है और पाकिस्तान अगर पार्थो दास गुप्ता किसी और को चैट कर देता ही इसी डेटा को, और यहां से कोई से पाकिस्तान गैदर कर लेता इस डेटा को, तो अगला सप्ताह पाकिस्तान जो होता हाई अलर्ट पे होता, और हाई अलर्ट पे होता, और हमारे जो प्लेन्स गए थे ये प्लेन्स को हमारी हैवी कैजुअलिटी हो सकती थी। तो ये जो है ये ये मतलब गवर्नमेंट तो एनएसए वगैरह लगा देती है लोगों के ऊपर में जो छोटे मोटे मुद्दों में है, लेकिन ये यहाँ पर गवर्नमेंट मतलब कुछ बोलने मतलब जवाब देना भी उचित नहीं समझी है। केवल कांग्रेस पर आरोप लग, लगा दे रही है कि आप लोग के टाइम में तो ऐसा ऐसा डेटा लीक हुआ था, जैसे कि पुराना हैबिट है, but it is very dangerous. बात है कि सरकार केस करे भी, भी तो किस पर करेगी, अर्नब पर। Arnab is not a culprit, जो डेटा पास किया है वो कल्प्रिट है। तो ये आ, बहुत खतरनाक एक मतलब एक चैट आया हुआ है जिसको मीडिया उस तरह से नहीं दिखा रहा है जिस तरह जितना ये इसमें होना चाहिए था हंगामा, और विपक्ष बोल भी रहा है तो कोई असर नहीं पड़ रहा है। खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग। झारखंड एक नया civil services examination rule बनाई है, आप लोग झारखंड का आने वाला है एग्जाम भी, तो ये बोल रहा है कि ये लोग हर साल पहले ही ये कर देगा, मतलब साल का स्टार्ट में ही एक कैलेंडर दे दिया जाएगा और उसी कैलेंडर के हिसाब से एग्जाम होगा। तो एक तो यहाँ पर ये है, और कितना प्रॉब्लम है झारखंड में कि झारखंड में पिछला जो JPSC हुआ था उसमें आ, तीन बार प्रीलिम एग्जाम का रिजल्ट निकला था, तीन बार। तो अब नया नया कुछ रूल बना है, देख लेते थोड़ा थोड़ा। तो लैंग्वेज पेपर जो था उसका मार्क्स अब ऐड नहीं होगा, जो यहाँ पे लिटरेचर का एक अलग पेपर था वो ऐड नहीं होगा, बाकी पेपर ही ऐड होंगे, वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा। अगला बात ये है कि जो प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा वो मिनिमम 40% लाना पड़ेगा, उसके बाद मेरिट बनेगा। 40% वालों को काउंट नहीं किया जाएगा मेरिट में। तो प्री में मतलब ये एक अलग टाइप का बात हो गया कि 40% मिनिमम है, उतना लाना ही पड़ेगा। बट ये रूल ऐसा है कि अगर टफ क्वेश्चन आ गया और मैक्सिमम लोग 40% नीचे ही हुए तो क्या होगा, है प्रॉब्लम तो अभी भी दिख ही रहा है। इसके अलावा मेंस में भी कुछ बता दिया है कि इतना मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, उसके बाद जो होगा वो बनेगा मेरिट लिस्ट। जितना वैकेंसी होगा उसका पंद्रह गुना लिया जाएगा प्री में, और प्री में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा, प्री में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा, 15 टाइम्स लिया जाएगा। तो लेकिन एक शर्त लगा दिया है कि अगर 15 टाइम्स में अगर ओबीसी, एससी, एसटी कम्युनिटी के लोग अगर सफिशिएंट नहीं आ पाए तो फिर 8% तक मार्क्स को डाउन किया जाएगा, मतलब 40% जो कट ऑफ था उसे वो डाउन किया जाएगा। मतलब जो लास्ट कैंडिडेट का जो मार्क्स था, जो लास्ट कैंडिडेट का मार्क्स था जो सेलेक्टेड हुआ, वो सोचिए था फिफ्टी फाइव आउट ऑफ हंड्रेड निकाल रहे हैं, तो फोर्टी सेवन तक जाया जाएगा नीचे, ताकि सफिशिएंट जो है वो एस सी, एस टी और ओबीसी के कैंडिडेट आ सके। मतलब देखा जाएगा 47 तक में है क्या इस कैटेगरी के, शॉर्ट में बोल रहे हैं प्री में कोई रिजर्वेशन नहीं है शुरुआत में, वो तो बात की बातें हैं।
मेंस ना सर।
हाँ हाँ क्या
मेंस ना, प्री थोड़ी ना।
प्री, प्री, प्री में कोई रिजर्वेशन नहीं है, मेन में, मेन में रिजर्वेशन है, प्री में कोई रिजर्वेशन नहीं है। 15 टाइम्स ले लिया जाएगा, ठीक। 15 times number will be selected in the prelims, और अगर इनएडिक्वेट हुआ तब बात अलग है। Technically there is no reservation in prelims, prelims में कोई रिजर्वेशन नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बाकी आप लोग पढ़िएगा। इस मुद्दा को जब हम उठाएँगे, इसको कन्विंस करना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन फिर भी हम अपना बात बोलेंगे। आर्गुमेंट्स डिफिकल्ट है, बोल दे रहे हैं कुछ कुछ बातें। हम आप लोग को एक बात बताए थे कि जो साइंटिफिक कम्युनिटियां होती हैं उनकी एक अलग दुनिया होती है। मेरी बात थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा हम जो बोल रहे हैं, हालाँकि आपके पास always there will be counter arguments, लेकिन आप मेरा बात सुन लीजिए। साइंटिफिक कम्युनिटियां होती हैं, फिजिक्स के बारे में लोगों को पता होता है कि कौन-कौन दुनिया के बड़े-बड़े फिगर हैं जो फिजिक्स के बड़े स्ट्रांग नॉलेज रखते हैं। ये भी पता होता है लोगों को कि इकोनॉमिक्स के कौन-कौन से बड़े फिगर हैं। लोगों को ये भी पता होता है सारी दुनिया के लोगों को कि history के कौन-कौन से बड़े फिगर हैं, जिंदगी history में बिता दिए और history में उनका बात जो है that is authentic.
आ, एक एग्जाम्पल देंगे तो शायद आप लोग मेरा बात समझ पाए कि अगर इकोनॉमिक्स के बारे में अमार्त्य सेन कुछ बोल रहे हो, अमार्त्य सेन, और दूसरा तरफ सुब्रमण्यम स्वामी बोल रहे हो, और ये इंडिया नहीं हो, कोई और कंट्री हो, तो नेचुरली सुब्रमण्यम स्वामी को कोई भाव नहीं देगा, क्योंकि पता है कि he is Nobel laureate Amartya Sen, या अभिजीत बनर्जी हो या मोहम्मद यूनुस हो, हम एक तरफ में सुब्रमण्यम स्वामी को रख रहे हैं क्योंकि वो भी इकोनॉमिक्स के बारे में कुछ कुछ बोलते रहते हैं, या अरुण जेटली को भी रख लेते हैं, तो बहुत सी डिफरेंस है। बट uh, हाँ, तो हम बोले इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिलता है, कैसे मिलता है? हम बताए थे आप लोगों को, साइटेशन होते हैं, जब वो लिखते हैं तो उनकी बातों को लोग बढ़ाते हैं क्योंकि उनको वो बातें ज़्यादा लॉजिकल लगती है, वो ज़्यादा कोट कर पाते हैं कि आ, मतलब क्या मेरे पास एविडेंस है। तो आ, ये जो है, हम history का जहाँ तक बात करें तो history में उसी तरह से कुछ बड़े बड़े नाम हैं इंडिया में। जैसे एक बड़ा नाम है रोमिला थापर, हम बताए थे, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड हिस्टोरियन है वो। R S Sharma, he is a great scholar. Satish Chandra, Irfan Habib, और uh, एक और नाम ले रहे हैं जो क्वाइट फेमस, ऐसा नहीं बोल सकते कि हाँ, ही इज आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव। तो ये लोग जो है history के दे आर फिगर, इनकी बातों में दम होता है, लोग इनको पढ़ते हैं, जानते हैं। एक और भी एग्जांपल लेंगे तो आपको ज़्यादा शायद समझ में आए बात को। हम थोड़ा इस बात को हम इस पे डिस्कस रुक के करना चाह रहे हैं। आप सोचिए कि आप लोग dreamias में पढ़ रहे हैं और आ, हम और भी टीचर ले आएंगे और पढ़ाई होगा, जो होता है विशेष में आते हैं टीचर्स, तो आप कुछ दिन में आपको जजमेंट हो जाएगा कि अगर कॉन्ट्राडिक्शन है दो लोगों की बातों में तो किसका बात ऑथेंटिक माना जाए। I hope अभी तक आप लोग अगर कोई कुछ पढ़ते होंगे, अभी ममता भी क्लास लेती है, कहीं कुछ वो ऐसा बोल देती है जो लगता होगा हम जो बोलते हैं अलग है, तो आप लोग को मेरा बात लगता होगा कि that may be authentic. लेकिन ऐसा हो ही सकता है कि कोई हम लोगों को नहीं जानता हो और जनता के बीच में हम लोग जाएं और बोलना शुरू करें, तो उनके लिए तो बराबर है, बराबर है। और आप अगर इस बात को जनता में बता दिया जाए मेरे बारे में कि हम मार्क्सिस्ट हैं, ये जो है मेरा बायस जो है वो लेफ्ट के तरफ में है और ये हम बहुत व्हाइट वॉशिंग करते हैं, तो हो सकता है कोई ऐसा टीचर जो बड़ा ऑर्डिनरी टाइप का हो, बहुत ऑर्डिनरी, और उस ऑर्डिनरी टीचर का बात जो है वो लोगों के सामने में रखा जा सके और उसको लोग एक्सेप्ट भी कर ले।
तो आ, अभी जो हमारी सरकार है, ध्यान से सुनिएगा मेरा बात, हम कुछ बोलना चाह रहे हैं, हम बोल रहे हैं counter argument will always always be possible ये, लेकिन वो तो नॉलेज पे डिपेंड करेगा ना कि आप कितना नॉलेज ले पाते हैं, तब जा करके आपका काउंटर करना भी जो होगा वो बेहतर होगा। तो अभी क्या है कि जो भी बातें पिछले आ, सरकारों में जो history के बुक बने थे, उन बुकों पे एक एक जैसा लगता है एक प्रोजेक्ट चल रहा हो कि डाउट क्रिएट कर दो, everything must be must become doubtful. बीच में आप लोगों को बताए थे कि हालत ये था कि आ, एक न्यूज बना था कि यूट्यूब वगैरह में कुछ जगह में वीडियो आने शुरू हो गए थे कि दुनिया जो है फ्लैट है। अब ये फ्लैट है तो फ्लैट है, अब कई लोग ऐसा वीडियो देख करके सोच रहे थे कि अरे तो नया बात पता चल गया दुनिया फ्लैट है। तो इससे क्या होता है ना, अब हम लोग इसको प्रूफ नहीं कर पाएंगे कि ये फ्लैट है कि राउंडेड है, वो हमारे और आपके प्रूफ से बाहर की बातें हैं। तो हम जो जनता है जो वहां तक नहीं पहुंच सकते, वो अक्सर हम लोग एक्सपर्ट की बातों को मानते हैं। बीच में इसी तरह से क्या है कि डार्विन की जो थ्योरी है उसको लेकर के बहुत लोग बोलेंगे तो प्रूफ हो चुका है कि रॉन्ग है, अभी तक ऐसा प्रूफ हुआ नहीं है, बट लोग बोलेंगे आपको क्योंकि it doesn't mingle with religion. Religion जहां आता है और डार्विन थ्योरी एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, तो कई बार जो लोग आ, मतलब ट्रेडिशनलिस्ट होते हैं वो डार्विन की थ्योरी को पसंद नहीं करते, पसंद ही नहीं करते हैं। तो तो एक बार हमारा कोई मंत्री था, वो बोल दिया था कि कब कौन हमारा पूर्वज था जो देखा था बंदर को आदमी बनते हुए, ये डार्विन का थ्योरी बेकार है। तो एक एक ग्रुप है, एक सिंड्रोम है जिसमें लोग जो होते हैं कोई भी साइंटिफिक अगर बातें हो तो उसको वो डिस्प्यूट कर देंगे और लोगों के मन में एक भ्रम जो होगा वो आ जाएगा, वो लाना बहुत मुश्किल नहीं है। हाँ, हम ये बात बोल रहे थे कि पिछले सरकारों में बहुत अच्छे अच्छे हिस्टोरियन थे, हमारे शर्मा का नाम लिया, रोमिना थापर का नाम लिए, आशीर्वाद लाल श्रीवास्तव का बुक को मौका नहीं लगा, but still we can consider कि he is a historian, बात करेंगे। तो कुछ जो था, हम ये भी बोल रहे हैं कि दे वर लेफ्ट लीनिंग, जो लोगों का नाम ले रहे हैं दे वर लेफ्ट लीनिंग, और वो जो थे वो लोग history का बुक लिखे थे, बट दे वर स्कॉलर्स, वो उनकी बातों में दम था और वो साइटेशन करते थे अपनी बातों को प्रूफ करने के लिए। तो वो सरकारें कौन थी? नेचुरली कांग्रेस की सरकारें थी। हाँ, लेफ्ट लीनिंग तो थे ही थे, इसमें हम इनकार नहीं कर रहे हैं, बट उनके जो राइटिंग्स है उनको आप फैक्चुअल ग्राउंड पे, इंटरप्रिटेशन के ग्राउंड पे आप काफी ज्यादा डिस्प्यूट नहीं कर सकते।
तो ये एक मुद्दा हुआ। अब मुद्दे ये है कि वो जो है बातें जो उसमें लिखी गई थी वो लोगों में नफरत नहीं फैलाती थी, वो उसमें कुछ साइंटिफिक टेम्परामेंट थी और लोगों को जो हुआ उसको परसीव करने के बाद वो ये बताना भी चाहती थी कि नफरत का कोई एंगल नहीं है। तो ये जो था, ये सफरन जो ग्रुप है, इसके लिए ये बहुत फिट बात नहीं था। तो एक वाजपेयी जी के समय में एक safforanisation हुआ बुक्स में। हम आपको पहले ही जब वैदिक पीरियड बताए हैं तो शायद हम बता चुके हैं ये बात कि कुछ वैसी बातें हैं बुक्स में जो कि इंटरनेशनली कोई नहीं मानता है, कोई नहीं मानता। वही बात है कि आप अमर्त्य सेन अगर एनसीईआरटी का बुक लिखे हों तो अमर्त्य सेन से आप छीन लीजिए काम और सुब्रमण्यम स्वामी को दे दीजिए, तो सुब्रमण्यम स्वामी अपना सरकार का जो भी सरकार बोलेगी कुछ कुछ मिला जुला करके लिख देंगे। तो ये कुछ safforanisation जो हुआ था ये हुआ था, एंड that was जिसमें एक नाम आ रहा है डॉक्टर राजपूत का नाम आ रहा है। अच्छा ठीक, तो अब क्या है कि फिर से सरकार बन गई, एनसीईआरटी वाजपेयी के टाइम में चेंज हुई थी, नई सरकार जब आई यूपीए की तो फिर उसमें चेंजेज आए, चेंजेज आए तो फिर जो कुछ भी आ, जो पास्ट को ग्लोरीफाई करने का काम था उसको थोड़ा सा उसको फिर से डाउन किया गया, और जहां पे भी कुछ बातें अगर ऐसी हो जिससे कि सोशल डिस्कॉर्ड हो सकता है उसको भी हटाने की कोशिश किया गया या हटाया गया। लेकिन अब ये सरकार है, नई सरकार, अब फिर, फिर से लोगों में पहले सरकार का काम करने का एक तरीका है, सरकार का काम करने का तरीका है, JNU is a very good university, JNU emergency के टाइम में भी इंदिरा गांधी का विरोध की थी और अभी भी सरकार के विरोध में लोग रहते हैं। सरकार का विरोध करना कोई बहुत बुरी बात नहीं है, और हम में से बहुत लोग जो होते हैं they are against authority figure. आप में से बहुत लोग होंगे जो अपने माँ बाप को क्रिटिसाइज करते होंगे, आप लोग का डिसीजन सही नहीं है, और कुछ लोग माँ बाप का डेली पैर छूते होंगे और चाहे जो बोलते पत्थर की लकीर है। तो लोग, कई लोग विद्रोही स्वभाव के होते हैं। तो खैर जेएनयू को डिस्क्रेडिट करना है, डिस्क्रेडिट करना है तो उसमें दिखाओ कि वहां पे जो स्टूडेंट्स हैं वो एक्चुअली सेक्सुअली इल परवर्ट है, अरे खाली वहां पे तो सेक्सुअल एक्टिविटी करते रहते, पढ़ते थोड़े, जेएनयू टॉप इंस्टीट्यूशन है, बट लोगों के मन में बैठा दिया जाएगा कि वहां की लड़कियां जो है कॉन्डोम से वो अपना अपना बाल बांधती है, लोगों के दिमाग बैठा दिया। वहां के जो लोग हैं, बच्चे हैं, या बच्चे पीएचडी करने के बाद दस दस साल तक वहां पर हॉस्टल ऑक्यूपाई करके रखते हैं, सारी बातें हो जाएंगी। इससे क्या होगा कि जेएनयू को कुचलने में मदद मिलेगा। तो अभी क्या है कि अब ये प्रोजेक्ट चालू है, चालू है। एक आरटीआई डाला गया था, आरटीआई डाला गया था कि एनसीईआरटी का नया बुक में लिखा हुआ है कि औरंगजेब कुछ मंदिरों को तोड़ा, तोड़ा लिखा हुआ है, ये भी बताते रहे। ये अगर बोला जाता व्हाइट वॉशिंग हुआ है तो तोड़ने वाला नहीं लिखता कि तोड़ा हुआ है, लिखा कि तोड़ा हुआ है।
तोड़ा हुआ है और ये भी लिखा कि कुछ मंदिरों को दान भी दिया है। तो हमको जहां तक याद आ रहा है कि राजस्थान के कुछ मंदिर हैं जिसमें ये बातें कई सारी बुक में, स्टैंडर्ड बुक में लिखी हुई है। हम लोग तो history पढ़ते हैं स्कॉलर्स की, तो उसमें लिखी हुई है कि वो कुछ मंदिरों को दान भी दिया था। ये बातें नहीं छुपाई गई हैं कि औरंगजेब मंदिरों को तोड़ा है, मंदिरों को तोड़ा है, सोमनाथ मंदिर को और मथुरा के मंदिर को और आ, काशी के मंदिर को तोड़ा है, और भी मंदिरें टूटी होंगी, लेकिन ये भी लिखा हुआ है कि ये दान भी दिया। <coughs> नया जो हमारा ग्रुप है सफरन ग्रुप, इस सैफरन ग्रुप को ये पसंद नहीं आएगा कि ये बातें लिखी जाए। केवल नफरत लोगों के मन में आग जहर कैसे भरा जाएगा, जबकि एक पक्ष उसका दिखा दिया जाएगा तोड़ता था, दूसरा पक्ष नहीं दिखाया जाएगा तो लोगों के मन में नफरत है। तो वो चाह रहा है कि इसका safforanisation हो जाए। तो एक क्या हुआ, आरटीआई क्वेरी डाला गया एनसीईआरटी में। अब एक क्वेरी डालने वाले कौन है, आप अगर अच्छा से समझेंगे तो समझ जाएंगे कि ये प्रोजेक्ट चल रहा है। आरटीआई क्वेरी डाल दिया गया। आरटीआई क्वेरी में एनसीईआरटी से पूछा गया कि जो राइटर है वो राइटर किस बेसिस पे ये बोल रहा है कि मंदिरों को ये दान भी दिया गया, और उन मंदिरों का नाम बताइए जिन मंदिरों को दान दिया गया, उनका लिस्ट दिया जाए। तो आरटी जो एनसीईआरटी रिप्लाई दी है that is no file found, no file found, no file found. ठीक है, मुद्दा यह है कि जब आरटीआई किसी डिपार्टमेंट में दिया जाता है तो वो डिपार्टमेंट ढूंढता है अपनी फाइल्स को कि क्या जो बात यूजर जो है जो मांगा है क्या वो बात मेरे फाइल्स में है। तो फाइल्स में नहीं मिलेगा तो बोलिए नो फाइल्स फाउंड। तो जो राइटर इस बुक को लिखे, टीम जो लिखा हुआ है, वो टीम तो ऐसा तो जरूरी नहीं है कि वो वो एनसीईआरटी को प्रूफ किया होगा, क्योंकि एनसीईआरटी जब काम दी होगी कि ये आप बुक को लिख दीजिए तो वो अपने नॉलेज से, चूंकि ये देखिए इंटर लेवल तक तो साइटेशन नहीं होते कि किस बुक से रेफरेंस लिए गए हैं, ये ग्रेजुएशन में शुरू होता है साइटेशन कि किस बुक से। तो जो राइटर होगा लिख दिया होगा, लिखने के बाद एनसीईआरटी को तो प्रूफ नहीं किया होगा कि मेरा मेरे प्रूफ में ये चीज है, उसका इंटरोगेशन तो हुआ नहीं होगा। तो एनसीईआरटी के पास नेचुरली ये बुक्स नहीं होंगी, तो वो लिख दी नो फाइल फाउंड। लेकिन इसको इस तरह से प्रेजेंट किया गया कि ये जो है इस बात के डेटा ही नहीं है। ठीक, ये प्रॉपर जो इंक्वायरी है वो इंक्वायरी एनसीईआरटी इसका जवाब नहीं दे पाएगा। अब एनसीईआरटी से अगर कोई पूछेगा कि हीलियम में आ, दो प्रोटॉन होते हैं, ये बात कैसे राइटर को पता चला, हमको एविडेंस दिया जाए, तो वो फिर लिख देगी नो फाइल फाउंड। ठीक है, तो ये जो है खैर एनीवे, तो वो राइटर से अगर डायरेक्ट बात किया जाए कि आप कैसे कंक्लूड कर रहे हैं, तो राइटर साइटेशन देगा, वो साइटेशन देगा। हम आपको एक बार विकिपीडिया में दिखा भी दे के साइटेशन तो दिए जाते हैं, साइटेशन देगा, या फिर उस राइटर को कोई और बुक पढ़ा जाए तो साइटेशन मिलेंगे। क्योंकि ये जो जैसे हम बात कर रहे हैं कि नाथ द्वारा में, जहां तक हमको याद है उदयपुर में, यहाँ पर जो ये दिया गया है औरंगज़ेब और शाहजहां द्वारा दान, वो मंदिर में ही उसका उसका कॉपी है, उस उस दान का, या किसी म्यूजियम में रखे हुए, हमको बहुत ध्यान नहीं है, बट ऐसे ऐसे है। तो राइटर तो उस बात को, लेकिन अब जनता के मन में तो फैला दिया गया कि अरे ये लोग झूठ लिख दिया था, नो फाइल फाउंड, देखो झूठ लिख रहा है। वो झूठ, वो झूठ जो है इसे प्रूफ नहीं होता कि इस नो फाइल फाउंड से, वो वो झूठ तब प्रूफ होगा जबकि वो राइटर जो, अगर राइटर से इंक्वायरी किया जाए डायरेक्ट, और राइटर बता ना पाए कि ये आ, उसको ये ये इसके प्रूफ करने के लिए क्या कंडीशन है, तो वो एनसीईआरटी और उस इतना इंक्वायरी को राइटर के पास नहीं ले जाएगी, आपसे पूछा गया और आप ये, ये बताइए। तो खैर एनीवे स्टैंडर्ड बुक में ये, ये सारी की सारी बातें मिलती है। तो हम ये बोल रहे हैं कि जो लोग जो लोग कंट्रोवर्शियल टेक्स्ट बुक रिवीजन पहले ही कर चुके थे वो लोग फिर जग गए हैं, और जग जाने के बाद अब वो फिर से मुद्दा उठा रहे हैं कि इंडियन history में आ, मुगल history को व्हाइट वॉशिंग किया गया है, और ये आक्रांता थे, इनका आ, इनके इन्वेडर्स थे, उनका इन्वेशन को आ, कम करके आंका गया है और दिखाया गया है, उसको व्हाइट वॉशिंग किया गया है, और जो हिंदू history है उसको कम दिखाया गया है, एंशिएंट को कम तवज्जो दिया गया, और बहुत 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 कुछ। तो एक प्रोजेक्ट चल रहा है, that is 24 तक एनसीईआरटी की बुक को चेंज करना था, चेंज करना था और ट्वेंटी, अब ये बोल रहे हैं कि अब 22 में ही ये चेंज कर देंगे। तो बात अब उठेगा यही कि जब बुक चेंज होंगे, टेंडर माइंड्स होते हैं, इंटर तक लोगों को बुद्धि उतना बहुत ज्यादा बच्चों को नहीं होती है, अगर आप बहुत ज्यादा नफरती बातों को पढ़ा देंगे, ये सब बातें जो बहुत नफरती जिससे में सेंटिमेंट्स के जगने के चांसेज होते हैं, उनको थोड़ा सा मेच्योरिटी के बाद ही पढ़ाया जाए तो अच्छा है। तो अगर पढ़ा देंगे और उन बातों को जो हमारे सिंक्रेटिक कल्चर को बढ़ाती है उनको अगर इग्नोर करेंगे तो फिर हमेशा के लिए समाज में एक डिवीजन क्रिएट करने का जो प्रोजेक्ट है वो चालू है और उसका रिजल्ट दिख रहा है और ये दिखेगा। हम आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव के बारे में आपसे बात किए थे, तो आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव is a historian. वो आ, किसी भी मुद्दे को, history को, जो जैसे हम कुछ नाम लिए वो लेफ्ट के आंखों से देखते हैं तो राइट के आंखों से देखते हैं, राइट के आंखों से देखते हैं, बट फैक्चुअली वो ही is never incorrect, वो करेक्ट ही होते हैं फैक्चुअली। तो फैक्चुअली करेक्ट होने के बाद इधर उधर इंटरप्रिटेशन कर दीजिए, बट ये बात बोलना कि जहां मंदिर तोड़ा दिखाओ, जहां दान दिया मत दिखाओ, ये बड़ा आ, मतलब ये डिमांड बहुत अजीब सा है। और नेचुरली पहले के ज़्यादातर हिस्टोरियन ये लेफ्टिस्ट ओरिएंटेड थे, हम उनकी बुक्स को काफ़ी पढ़े हैं और किसी में वैसा व्हाइट वॉशिंग नाम का चीज़ नहीं। ये जो अलाउद्दीन खिलजी जब साउथ में गया और हिंदू राजाओं को लूटा तो तो लिखा हुआ है कि लूटा। जब अलाउद्दीन खिलजी की पॉलिसीज के कारण जब हिंदू लोग बड़े प्रॉब्लम फंस गए तो तो लिखा हुआ है, उस बुक में भी लिखा है। जब औरंगजेब की नीतियां जो थी, जो एंटी हिंदू थी, वो साफ साफ लिखा हुआ है। तो ऐसा नहीं कि फैक्ट फैक्ट्स को दबाए गए हैं, दबाए नहीं गए हैं, वो वो कुछ ऐसे फैक्ट्स दे दिए गए हैं जैसे कि कॉम्युनल जो थिंकिंग है वो मार खाता है। तो अभी अभी एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, अभी के अभी को अगर फ्यूचर में कोई राइटर लिखेगा तो अभी तो काफी हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम है, अभी तो चल ही रहा है। अगर फ्यूचर का कोई राइटर लिख दे कि अरे कुछ हिंदू मुस्लिम नहीं था, ये सत्ता पाने का चक्कर था, फ्यूचर का राइटर, और बोले कि प्रूफ करते हैं, प्रूफ करते हैं कि बीजेपी कश्मीर में पीडीपी के साथ सरकार बनाई थी, तो बीजेपी पीडीपी की सरकार बनाई थी, पीडीपी तो पाकिस्तान परस्त है, उसको अभी बीजेपी बोलती है, तो फिर क्यों सरकार बनाई थी? बीजेपी शिवसेना का साथ क्यों छोड़ी, दोनों हिंदू पार्टियां हैं। तो ये प्रूफ होता है कि सत्ता का खेल था, ये ये हिंदू मुस्लिम को उतना क्वेश्चन था, हिंदू मुस्लिम को यूज किया गया, तो राइटर क्या गलत लिख देगा? और इसी तरह की बातें जो है एंशिएंट और मेडिवल इंडिया में, ये जो जिसको आप लेफ्ट लीनिंग हिस्टोरियन बोलते हैं, या लेफ्ट लीनिंग हिस्टोरियन लिखे हुए इसी तरह की बातें, जिससे कि जो हमारे राइट विंगर्स हैं इनको प्रॉब्लम है कि ये बात तुम क्यों खोल के बता रहे हैं लोगों को कि ये सत्ता का खेल था, ये हिंदू मुस्लिम का ही खेल बताओ ना जिससे। लेकिन आप अभी भी देख लीजिए कि ये उतना हिंदू मुस्लिम का खेल नहीं लगता है जितना कि सत्ता का खेल लग रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी कोविड के दौरान में बच्चों का पढ़ाई जो है वो पढ़ाई बहुत बुरी तरह से मार खाया है, खास करके वैसे जो बच्चे हैं जो डिप्राइव्ड क्लासेज के हैं। तो डिप्राइव्ड क्लास के बच्चे हैं, अगर अभी स्कूल खुलेंगे और उनका अगर एग्जाम लिया जाएगा तो बच्चे बहुत बुरी तरह से फेल करेंगे। फेल करेंगे तो बच्चे ड्रॉप आउट होंगे, वो पिछली क्लास में रह जाएंगे और उन जो तो ये डिप्राइवेशन का एक रिजल्ट होगा, ये पढ़ाई से ज़्यादा डिप्राइवेशन का रिजल्ट होगा। तो सरकार यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री सारे स्टेट्स को लिखी है कि आप लोग ऐसा कोई पॉलिसी बनाइए जो इस साल जो बच्चों का ड्रॉप आउट्स हो वो ड्रॉप आउट्स कम हो। तो और और भी कि बड़े मुश्किल से बहुत बच्चों जो हम लोग परसेंटेज पढ़ाए थे कि स्कूल गोइंग बच्चों का, तो ये ये परसेंटेज मतलब जो बच्चे स्कूल छूट गया जिनका कोविड के दौरान ही, ये बच्चे पता नहीं फिर से वापस आएंगे कि नहीं। तो उसके लिए भी राइटर सजेस्ट किया है कि उसके लिए सर्वे होना चाहिए, और सर्वे होने के बाद जो भी बच्चे खास करके लड़कियां जो स्कूल छूट जाएगा और वापस आने के चांसेज कम है, उनको स्कूल सिस्टम में रखा जाए। आगे बढ़ते हैं। तो आ, आ, कुछ आर्टिकल्स जो है वो केवल और केवल इसलिए रखते हैं हम कि कुछ ऐसी बातें डिस्कस कर सके जो जनरली लोग नहीं सो, आ, सोचते हैं मेंस और एसे राइटिंग के लिए। हम लोग इस दुनिया को मेल और फीमेल में देखते हैं। बच्चा जन्म लेता है तो सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि लड़का है या लड़की है। लेकिन कुछ बच्चे, 2000 में एक बच्चा जब जन्म लेता है तो ये डिसाइड करना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि लड़का है कि लड़की है। ऐसे बच्चों को जिसमें जो दोनों ही जेनिटला होते हैं, ऐसे बच्चों को बोलते हैं intersex. तो बच्चा intersex होता है तो माँ बाप और डॉक्टर दोनों ही सोचते हैं कि इसको एक बना दे, लड़का या लड़की, सर्जरी कर देते हैं बचपन में ही। तो अभी Delhi commission for protection of child rights ये बोला है कि ये जो सेक्स सेलेक्टिव सर्जरीज हैं, ये सर्जरीज को बंद करो। आ, जब तक कि इस कंडीशन के कारण बच्चे को जान को जान को खतरा ना हो, क्योंकि इसका मतलब ऐसा बच्चा अगर बड़ा ऐसा ही रूप में हो जाता है तो वो बाद में भी डिसाइड कर सकता है उसको किधर जाना है, या फिर अगर वो intersex ही रहना चाहता है तो intersex रहे, वो उसका मर्जी होगा। ये जो डॉक्टर और जो माँ बाप जो डिसाइड कर देते हैं कि बच्चा किधर जाएगा, ये इसको रोका जाए, इसके काफी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं फ्यूचर में। तो वही बोला गया है कि it is violative fundamental rights to bodily integrity and physical autonomy. और अगर सर्जरी कर दिया गया तो इससे फ्यूचर में कई सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इसको डिले रखा जाए until patient can provide meaningful consent, informed consent.
आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक आर्टिकल है जो हमको लग रहा था कि छोटा मोटा बात होगा, लेकिन ये मुद्दा बड़ा बनते जा रहा है। अगला बार जो सीट है उसमें भी इसको हम देखें कि ये आने वाला है। तमिलनाडु में कमल हसन की जो पार्टी है ये बोल रही है कि औरतों को घर में जो काम करती हैं उनके लिए पेमेंट किया जाएगा। ये सही बात है कि अगर अनपेड वर्क अगर आप बोलेंगे तो वो डिसप्रोपोर्शनेटली वो फीमेल को ही पड़ता है। घर में फीमेल काम करती हैं, काम करती हैं, but it doesn't convert into money. Unpaid work है तो अनपेड वर्क है जो हाउस होल्ड कोर्स होते हैं उसमें अगर आप देखेंगे रेशियो तो एट्टी ट्वेंटी का रेशियो बनता है। अगर ओवरऑल सर्वे किया जाए तो एट्टी परसेंट काम घर का वो फीमेल करती है, ट्वेंटी परसेंट जो होते हैं वो मेल करते हैं। अगर मिनट्स में पर डे का मिनट्स देखेंगे तो ऑलमोस्ट फाइव आवर्स फीमेल घर में या घर से रिलेटेड काम अनपेड वर्क वो फाइव आवर्स करती है, और उसके मुकाबले में जो मेल होते हैं वो वन एंड हाफ आवर करते हैं। तो ये जो आ, आ, कमल हसन का पार्टी है वो बोल रहा है कि ये जो चूंकि फीमेल ज़्यादा काम करती है तो इसलिए मैनिफेस्टो में है कि तो इनको पे करेंगे। तो ये राइटर मुद्दा उठाया है कि इज इट करेक्ट। तो चलिए आप लोग से थोड़ा बात ही से शुरू करते हैं। आप लोग क्या लगता है ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए कि फीमेल को पैसा दे काम के लिए, घरेलू काम के लिए? हाँ निमेश बोलिए,
सर मेल को भी मिलना चाहिए।
किस बात का?
वो भी तो करता है सर, हम लोग बेरोजगार है जो।
जब बेरोजगार है तो आप घर का काम करते होंगे तो ये एक्सेप्शन ही होगा। अगर आपके घर में सिस्टर है तो अगर है तो मोस्ट प्रोबेबली मैक्सिमम काम वही करती होगी, घरेलू काम। अगर आप
उसका तो सर जॉब है।
अच्छा तो <laughs> लेकिन आ, ये अगर एवरेजिंग करेंगे, अच्छा आपका केस अलग है तब तो फिर आ, मतलब हाउस होल्ड वर्क वर्क के हिसाब से पेमेंट मिलेगा, लेकिन अगर जनरलाइज करेंगे तो रेयर मतलब ये एक ये फीमेल का ही काम ज्यादा पड़ता है। हाँ ममता क्या बोल रही है?
सर हम बोल रहे कि फीमेल को अ, नहीं अगर नहीं दे तो कोई ऐसा नहीं है, लेकिन उसी टाइम में जैसे मेल बाहर वर्क करने जाते हैं तो फिर वो अर्न करके लेके आते हैं और वो फिर ये ना जताए कि हाँ ये मेरा, हम बाहर काम करने गए तो ये मेरा, मतलब वो जो अर्न।
उसी को तो, उसी के लिए तो ये बना रहा है ना ये लोग कि फीमेल भी अर्निंग हो जाएगी फिर, कि हम भी अर्न कर रहे हैं तुम भी अर्न कर रहे हैं।
अर्निंग।
हाँ तो ठीक है, उस उसमें तो मेल पेमेंट देगा ना, और कौन पेमेंट देगा? तो वही है कि वो
नहीं, अगर सरकार नहीं, नहीं अगर सरकार इस काम के लिए अगर पैसा देना शुरू कर दे, जो आ, अगर कुछ खास क्लास को चुन ले और जो भी करे, अगर वो पे करना इस बात के लिए पे करे कि आप घर में काम करती हैं, अगर
हाँ तो सर अच्छा है।
अनिमेश क्या बोल,
देना।
ऐसे में तो सर मेल बोलेगा तुमको तो पैसा आ ही रहा है, मैं तुमको नहीं दूँगा।
मैं तुमको नहीं दूँगा मतलब नहीं। अच्छा आपका ठीक है, आप भी एक पॉइंट उठाया है, ये बोला सकता है कि कर काम घर का, तुमको पैसा मिलता है इसके लिए, ये हो सकता है। तो ये जो है ना, ये ये इंस्टीट्यूशनलाइजेशन हो जाएगा इस बात का कि तुम नहीं करेगी तो कौन करेगा। <laughs> हो सकता है ऐसा। खैर, तो ये राइटर उठाया है कि रिकॉग्निशन, रिडक्शन, रीडिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। तो रिकॉग्निशन तो इसे मिल रहा है कि हाँ, कि फीमेल घर में काम कर अभी तो रिकॉग्नाइज्ड ही नहीं था, तो एक मुद्दा उठाया कि हाँ रिकॉग्निशन तो इसे मिलेगा, लेकिन फिर ये बोल रहा है कि कई सारे प्रॉब्लम्स है। तो ये जो होगा इससे फीमेल का बर्डन बढ़ेगा ही, क्योंकि ये फॉर्मली इंडोर्स कर रहा है कि ये काम तो फीमेल का ही है। जैसे मतलब, मतलब कि हाँ, मीरा क्या बोल रही है?
सर तो ऐसे में फीमेल का एजुकेशन तो और लो हो जाएगा।
हाँ वही वही तो ये कमल हसन का पार्टी जो एक नया जो मैनिफेस्टो दिया है, ये मैनिफेस्टो जो है ये दिखने में बहुत अच्छा। ममता कुछ बोल रही है क्या?
नो सर, वो हाँ
अच्छा, तो ये जो है वो दिखने में तो बहुत दिख रहा है कि अरे ये तो रेवोल्यूशनरी है, बट ये जो है ये सरकारी रिकॉग्निशन हो जाएगा कि आप ही का काम है एक तो आ, और फिर मेल जो रीडिस्ट्रीब्यूशन है कि काम को कैसे रीडिस्ट्रीब्यूट करना है घर में, वो रीडिस्ट्रीब्यूशन भी जो होगा वो खत्म हो जाएगा, तो मेल और भी काम करना बंद कर देंगे। तो तो ये राइटर बोल रहा है कि हम लोग को दिमाग इस बारे में लगाना होगा कि कैसे मेल का पार्टिसिपेशन घरेलू काम में बढ़ जाए, ये देखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगला जो आर्टिकल है, telegram signal spike session three mark है क्या कि आप व्हाट्सएप छोड़ रहे हैं, तो व्हाट्सएप छोड़ रहे हैं तो आप कहाँ जाएँगे? तो इसमें ये बहुत सारा ऑप्शन दिया है। telegram को तो आप लोग जान ही रहे हैं, सिग्नल में आप लोग कुछ लोग शिफ्ट कर गए होंगे। सिग्नल में भी व्हाट्सएप जैसा ही है, इंक्रिप्शन वगैरह ठीक ठीक उसी तरह से है, बट ये कुछ डेटा ये भी शेयर करता है इधर उधर। इसके अलावा स्पाइक है, आ, सेशन है। सेशन में क्या है कि सेशन में थोड़ा यूनिक है ये कि आप सेशन आईडी अगर क्रिएट करेंगे तो आपका फोन नंबर, आपका नाम, इवन सामने वाला को भी हो सकता है ना पता रहे कि हम किससे बात कर रहे हैं। अगर उसके पास सेशन आईडी है, सेशन आईडी, तो सेशन आईडी आप क्रिएट करेंगे, आप वही बात है उस तक पहुंचाएंगे कैसे, ये एक इशू है कि अगर आप पहुंचा दिए तो पता चल गया कि तो जिससे हम बात कर रहे हैं। लेकिन अगर सेशन आईडी बिना जाने हुए अगर पहुंचा दिया गया तो वो दो आदमी को पता नहीं चलेगा कि कौन किससे क्या बात कर रहा है, मतलब क्या बात, आ, कौन किससे बात कर रहा है। तो सेशन थोड़ा अलग टाइप का है। इसका थ्रीमा, थ्रीमा इज पेड, तो पेड है, ज्यादा सिक्योर है, तो इसके बारे में निकला हुआ है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। ये हम केवल जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं दिया है, जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए दिया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक प्लेटफॉर्म है, उसका नाम है पार्लर। पार्लर वैसे आपको बताएं कि आ, फ्रेंच में हम काफ़ी पहले पढ़े थे, अब स्पेलिंग शायद हम नहीं लिख पाएंगे, तो पार्लेस ऐसी तरह का कुछ ये होता है। आ, जब पार्ल, जब जब पार्ल फ्रांस है, पार्ल, पार वर्ब है, पार्ल, पार्ल का मतलब होता है टू स्पीक। जैसे बोलेंगे जब पार्ल इंदे, तो जब पार्ल इंदे का मतलब हो गया जब मैं पार्ल बोलता हूँ इंदे हिंदी। तो ये जो है ये पार्लर करके एक माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है पार्लर। इसमें ट्विटर जैसा, ट्विटर का अल्टरनेटिव, इसमें कोई कुछ भी बोल दे, ये कुछ मतलब इसको कोई मॉडरेशन नहीं है, इसमें फ्लैगिंग नहीं करता है, कुछ नहीं करता है। तो पार्लर जो है ना, ये राइट विंगर, अमेरिका के राइट विंगर्स लोगों का एक अड्डा बन गया था। यहाँ पर जो मर्जी सो लिख रहे थे। तो जब यहाँ पर कैपिटल हिल में लोग चढ़ गए तो पार्लर में कई सारे पोस्ट किए गए कि आ, दिखाते हैं यहाँ पे कई सारे पोस्ट किए गए एग्जीक्यूशन ऑफ टेरर्स, ट्रेटर्स, मतलब कि वहां जो लोग कांग्रेस में थे ना बैठे हुए, ये देशद्रोही हैं, देशद्रोहियों को मार डाला जाए, इस तरह के पोस्ट पार्लर में गए। पार्लर को एप्पल, गूगल और अमेजन ये बोले कि एप्पल, गूगल और अमेजन ये लोग बोले कि तुम अपना जो, चूंकि पार्लर ऐप है तो ऐप है तो आईफोन में भी ऐप होगा, जैसे ट्विटर है, गूगल प्ले में भी ऐप होगा, उसी तरह से अमेजन से भी उसका कुछ लिंक है। तो ये लोग बोले कि तुम जो इस तरह के इग्रीजस जो ब्लॉग जो ट्वीट्स है, ट्वीट्स मतलब माइक्रो ब्लॉगिंग्स है, छोटे छोटे स्टेटमेंट्स है, इग्रीजस जो बहुत ही खतरनाक है, जो रक्तपात करा सकते हैं, उनको हटाओ। तो पार्लर कहता है कि हम तो फ्री स्पीच वाले हैं, हम तो कुछ नहीं रोकते हैं, जिसको मर्जी जो भी बोल सकता है यहाँ पे। तो वो उसको नहीं हटाया और यहाँ पर बता ही दिए कि राइट विंगर्स लोगों का अड्डा है इसमें, तो इसको ये जब नहीं हटाया तो फिर गूगल प्ले और अमेजन ऐप स्टोर इसको इसको रिमूव कर दिए। तो इस कारण से ये न्यूज में आया हुआ है। पूजा तो यहाँ है नहीं, ये क्वेश्चन पूछी थी, हम बता दे रहे हैं, शायद क्लास के ठीक पहले इसलिए बोली होगी कि हम बता दे। उसमें वो इंटेंगलमेंट बोली है तो हम थोड़ा सा बोलेंगे इंटेंगलमेंट एक्चुअली क्या है ना, वो उसमें इसमें था, आ, किसमें था आप लोग बताइए। हाँ बोलिए निमेश।
क्वांटम कंप्यूटिंग में होगा।
हाँ क्वांटम कंप्यूटिंग में तो उसमें क्या है ना, उसमें बोल ही रहा है, एक एग्जांपल दिया इंटेंगलमेंट। वैसे इंटेंगलमेंट का मतलब होता है फंस जाना। तो ये यहाँ पे एक सोर्स ऑफ लाइट है, यहाँ से फोटोन्स निकल रहे हैं, तो ये फोटोन्स यहाँ पे टकराए, यहाँ पे ये फोटोन इस तरह से टकराया, इधर गया फोटोन, इधर गया फोटोन। तो बोल रहे हैं कि अगर दो फोटोन इंटेंगल रहे, इंटेंगल्ड मतलब ये एक फोटोन है और एक फोटोन है, अगर ये इंटेंगल्ड है तो अगर इसका जो स्पिन होगा वो स्पिन इसका स्पिन को प्रभावित करेगा, चाहे वो यहाँ भी रहे वो चाहे वो यहाँ भी रहे। मतलब कि ये अगर स्पिन कर रहा है किसी खास स्पीड में तो ये भी किसी खास स्पीड में स्पिन करेगा, जो डिपेंड करेगा इसका इसका स्पिनिंग पे, या इसका चेंज होगा तो इसका भी चेंज होगा। इस तरह से इंटेंगलमेंट है। तो ये बोलते हैं इंटेंगलमेंट मतलब दो पार्टिकल्स जो है अगर इंटेंगल्ड स्टेट में हो तो कहीं भी जाए वो इंटेंगल्ड ही रहेंगे, यानी कि एक का दूसरा पर असर पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये यहाँ पर पहुंचा तो इसका स्टेट को गेस किया जा सकता है। तो एक कम्युनिकेशन तो हुआ कि यहाँ पे क्या है, इसके पहुंचने के कारण यहाँ के बारे में आइडिया मिल रहा है, तो ये एक कम्युनिकेशन है, दैट इज क्वांटम कंप्यूटिंग में इसका यूज होता है। This is what entanglement is. किसी को इतना दूर में कोई प्रॉब्लम है। आप लोगों को आ, शाम को ममता क्लास ले रही है, आ, शायद सेवन थर्टी से लेकर के सात ही बजे से ले ले। तो हाँ, तो आप लोगों को कल आप लोगों को छुट्टी दे देंगे, हम बाहर है दो दिन के लिए, तो कल आप लोगों को छुट्टी दे देंगे। परसों शाम में टेस्ट होगा और परसों ममता का क्लास होगा। तो कल आप लोग के लिए पढ़ने के लिए आप लोग को टाइम है।
लगता है किसी को कुछ पूछना नहीं है तो फिर पढ़िए जा करके और शाम का क्लास कीजिए। क्लोज कर रहे class.
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
Sir.